सबी मित्रों को नमसकार जेहिंद बहुत बहुत स्वागत है मित्रों आपका मैं हूँ राजेश सर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल राजेश गुरू जी कारियाल संकुल केंदर सास की अबालक कन्या उचितर मादविक विद्धियाल सुबापूर विकासकंड सुआखपूर जिला नरब्दा पुरम मदप्रदेश का ओफीसियल अपडेट है संकुल की तरब से निकला है मित्रों अगर ऐसे आदेश आए तो कोई भी अतिती सिक्षक नरास नहीं होगा मैं आपको बताना चाहता हूँ कई जिला सिक्षा अधिकारी अतिती सिक्षकों को हटा रहे हैं कई संकुल प्राचारिये बहुती इमानदारी से अपना काम कर रहे हैं और इस सत्र अतिती सिक्षकों के लिए मौका दे रहे हैं अगर कोई संकुल में अतिती सिक्षक प्रमोसन के कारण हटता है तो उन अतिती सिक्षकों की विवस्ता दूसरे स्कूल में की जा रही है ये बड़ा आदेश है मित्रों, धीडियो सास्किय बालक उच्छतर माधविक विद्धयाल सोवापुर के इस्तानतरण करमचारियों की नवीन संस्ता में पदेस तापना उपरांद अथिती सिक्षकों की सिक्षणिक कारिये विवस्ता के अंतरगत आगामी आदेस तक कालम पांच में दर्साई गई संस्ता में ततकाल प्रबाब से सिक्षणिक कारिये हेतू पदस्त किया जाता है अतिती सिक्चक का नाम है रीता ठाकूर दूसरा है पंकज रगवनसी पदनाम अतिती सिक्चक बर्गतीन अतिती सिक्चक बर्गतीन बरतमान संस्ता सास्किय प्रात्मिक सास्किय एपी एस हाई स्कूल भटगाउं और यहां पर टीचर आ चुके हैं और इनको नवीन जो संस्ता मिली है सास की एपरात्मिक मौकल मारी और सास की एपरात्मिक रैपुरा दोस्तों एक इतना अच्छा आदेश है और मैं आपको बताना चाहता हूँ हर जिले में ऐसा होना चाहिए हर संकुल में ऐसा होना चाहिए लेकिन होगा कब होगा जब डीपी आई आदेश जारी करेगा बगए डीपी आई के मद्द प्रदेश के तमाम संकुले आदेश जारी नहीं कर रहे हैं और अता संस्ता पिर मुक्त निमनिकित अधिती सिक्चक की नवीन संस्ता ही तुकारी मुक्त करे इवम अतीती सिक्चक नवीन संस्ताम पदभार ग्रेंड कर संकुल में पालन पर्तिविदन परअपरसुत करें हतीती सिक्चक कारिये विवस्ता दुङर चोबीस सोबापुर जिला सिक्चा अदीकारी जिला नरवदापुरम की और से साधर सूचनाथ बिकासखंड सिक्चा अदीकारी सुआखपुर की और से साधर सूचनाथ बिकासखंड इस्रोस समद्बे सुआखपुर की और से साधर सूचनाथ इवं संबंदि संस्ता प्रमों के वं अतिती सिक्चक की और से सूचनाथ मित्रों मैं आपको बताना चाहता हूँ ट्रीम कंडिशन क्या है क्योंकि ए अतिती सिक्षक एक ही संकुल के हैं तो पोर्टल पर नाम तो इनका चड़ा है लेकिन इनका मांदे जनरेट कर दिया जाएगा दूसरी साला में इनको भेजा गया है और ए हो सकता है अगर संकुल प् मित्रों कोई हर अतिती सिक्षक का नीमिती करन भी हो सकता है लेकिन अतिती सिक्षक का हित नहीं चाहा रहे हैं भाईयों लगातार उनको हटाया जा रहा है उनको परेसान किया जा रहा है उनको बैतन रोक के रखा है उनका नाम पोर्टल पर नहीं चड़ाया जा रहा है ये दिक्कतें परेसानियां बनी हुई हैं मित्रों, इनका निराकरन नहीं हो रहा है, नोडल अदिकारी नियुक्त किये गए, लेकिन फिर भी कुछ नहीं हुआ, बांकि आपके लिए एक और वीडियो आ रहे हैं, फिर मिल रहा हूँ, एक और वीडियो में तब तक लीजाए इन अधियाबाद बंदे माद।